अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन से। आज ना मैंने सोचा मटन का बोनलेस मेरे पास रखा है तो थोड़ा कुछ डिफरेंट बनाते हैं। तो आज मैं बना रही हूँ mutton Russian cutlet. बहुत ही मज़ेदार, एकदम मेमनी स्टाइल के अंदर ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। चलिए क्विकली शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, फ्राई पैन का चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। इसमें डाल दीजिए 3-4 टेबलस्पून मक्खन यानी कि बटर मस्का और इसे हल्का सा मेल्ट हो जाने दीजिए। जब हल्का मेल्ट हो जाए तो इसमें डाल दीजिए 2 टेबलस्पून मैदा। अब इसे डालकर बार बार चलाते रहें और तकरीबन 3-4 मिनट तक पकने दीजिए। चूल्हा मीडियम आंच कर दीजिए और 3-4 मिनट तक पका लीजिए। अच्छा, मेरा जो ये फ्राई पैन है ना, ये बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, तो ये जल ना जाए इसके लिए मैं स्लो मीडियम स्लो मीडियम पे रख रही हूँ। चलिए 3-4 मिनट हो गए और आप देख सकते हैं कलर भी चेंज हो चुका है और मैदा बहुत अच्छे से भून चुका है। तो यहाँ पर 1 कप दूध डाल दीजिए। नॉर्मल जो दूध आता है और बार बार चलाते रहें कि गट्ठे ना पड़े। अच्छा, पहले मैंने थोड़ा दूध डाला, फिर थोड़ा डाला, इसी तरीके से ग्रेजुअली दूध डालिए, एक साथ सारा दूध मत डाल दीजिए और इसे मीडियम आंच पर पकने दीजिए। पहले तो स्पैचुला की मदद से बार बार चलाते रहें सो that गट्ठे ना पड़ जाए ना। जब अच्छा क्रीमी टेक्सचर हो जाए, 1/4 छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दें और चुटकी भर नमक डाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए। और बस जब अच्छा थिक हो जाए, देखिए इस तरीके से गाढ़ा होने लगेगा और पैन छोड़ने लगेगा, तो बस चूल्हा कर दीजिए बंद और इसे निकाल कर कहीं साइड पर एक प्याले में निकाल लीजिए और ठंडा हो जाने दीजिए कम्प्लीटली। मैंने यहाँ 250 ग्राम मटन बोनलेस बॉईल करा हुआ लिया है। कुछ नहीं, मटन के अंदर मैंने 3/4 कप जितना पानी डाला, नमक, 2 छोटे चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर कुकर को ढक दीजिए और 2 फास्ट आंच पर सीटी खिला लीजिए। फिर स्लो आंच करके 15 मिनट स्लो आंच पर रहने दीजिए। जब 15 मिनट हो जाए चूल्हा बंद करके जब कम्प्लीटली ठंडा हो जाए चेक कर लीजिए मटन गल गए हैं तो इसका पानी पूरा सुखाकर इसे जब कम्प्लीटली ठंडा हो जाए तो श्रेड कर लीजिएगा। चलिए, ये साइड पर 4 आलू हैं, इसे भी मैं मैश कर लेती हूँ, आप चाहे तो ग्रेट भी कर सकते हैं। मैंने 2 सब्जियाँ ली हैं, ये है समझिए ना 2 टेबलस्पून बारीक कटी हुई गाजर और 2-3 टेबलस्पून बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और थोड़ी सी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया है। अब ये तीनों चीज़ों को मैं डाल देती हूँ इसके अंदर और 3/4 या 1 छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए। मैं यहाँ 1 छोटे चाय का चम्मच डाल रही हूँ, ज़्यादा स्पाइस नहीं चाहिए तो कम डालिएगा। नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। आधा कप ग्रेटेड चीज़ डाल दीजिए। और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ तकरीबन 3-4 हरी मिर्चियाँ हैं, आप कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। मैंने कूट के डाली है, आप बारीक काट के भी डाल सकते हैं। और ये जो हमने मिक्सचर बना के रखा है, मैंने तो इसे प्याले में निकाला भी नहीं है, मैं ऐसे ही डाल देती हूँ, ठंडा होने साइड पर रखा था तो। अब ये सारा डाल दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये सारी चीज़ों को मिक्स करते जाइए। बहुत ही अच्छे से आपने इन्हें मिक्स करना है, गुठलियाँ ना रहे इस कदर मिक्स कीजिए। थोड़ी सी बारीक कटी हुई कोतमीर यानी कि हरा धनिया डालना चाहें तो और बेशक डाल दें मेरी तरह। और अच्छे से मिक्स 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 कर लीजिए। एकदम क्रीमी टेक्सचर हो जाना चाहिए एकदम। जब क्रीमी टेक्सचर टाइप हो जाए तो आप चाहें आधे घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख सकते हैं कि मैनेजेबल हो जाए, क्योंकि इस समय मैनेजेबल नहीं होगा। बट मैं तो कंटिन्यूस ये बनाती रहती हूँ तो मुझे कोई दिक्कत नहीं आ रही, मैं यहीं से ही शुरू कर रही हूँ। थोड़ा सा हाथों को तेल के मदद से ग्रीस कीजिए और इसकी एक पैटी बना लीजिए। अब आप चाहें तो राउंड बनाएं या मेरी तरह ओवल शेप बनाएं और ये बनाकर साइड पर रखते जाएं। इसी तरीके से सारी बना लें। अब अगर आपने मेरी तरह फ्रिज में रखा नहीं और डायरेक्टली कंटिन्यू कर दिया था तो जब सारे बन जाए तो इन्हें आधे घंटे के लिए फ्रिज में रहने दीजिए, सो that आप अच्छे से उसे पकड़ पाएंगे और मैनेजेबल हो जाएंगे। चलिए तब तक है ना, एक प्याले के अंदर थोड़ा सा मैंने काली मिर्चों का पाउडर डाला है, 2 अंडे डाल देती हूँ फिर खोलकर, और थोड़ा सा नमक, 2-3 टेबलस्पून जितना दूध डालकर बहुत अच्छे से फेंट कर इसे साइड पर रख दीजिए। आधा घंटा हो चुका है फ्रिज में रखे हुए कटलेट्स को, तो अब मैं निकाल लेती हूँ और अंडे में उलट पलट करते हुए अच्छे से लोटिए। और ये बराबर में जो रखा है ना, ये है सेवियाँ, क्रश करी हुई सेवियाँ हाथों से ही क्रश कर ली थी मैंने, बारीक बारीक पीसेस कर लिए थे। उसमें अच्छे से उलट पलट करते हुए बराबर से वेल कोट कीजिए इसे चारों ओर से, साइड से भी। और ये बन गया हमारा एक रशियन कटलेट मटन का। अच्छा, अब आपके पास अगर ये सेवियाँ ना हो, ये वैसे रोस्टेड वाली थी, आप नॉर्मल भी ले सकते हैं, कोई भी सेवियाँ ले सकते हैं और इन्हें हाथों की मदद से क्रश कर सकते हैं। अगर आपके पास सेवियाँ ना हो तो आप ब्रेड क्रम्ब का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो अभी फ्राई कर सकते हैं, मैं 2-3 दिन के बाद फ्राई कर रही हूँ। अच्छा, आप चाहें तो इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं, 15 दिन तक रख के खा सकते हैं। प्रोसीजर ये रहेगा कि जब आप ये अंडा और ब्रेड क्रम्ब या फिर ये सेवियाँ लगा लें, उसके बाद 1-2 घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। जब अच्छे कड़क हो जाए तो इन्हें एयरटाइट कंटेनर के या जिपलॉक बैग के अंदर डालकर फ्रीज़र के अंदर रख दें। जब मन चाहे निकालें और 15 दिन तक खाएं। मैंने तकरीबन 3-4 दिन के बाद इसे निकाला है, फ्रीज़र में रख दिया था।
फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दीजिए और जब अच्छा गर्म हो जाए तो चूल्हा मीडियम आंच कर दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के हमारे ये मटन कटलेट्स, रशियन कटलेट्स को डाल दीजिए। फ्यू एट अ टाइम डालें, एक साथ सारे मत डाल दें, 3-4 एट अ टाइम डालें और इन्हें उलट पलट करते जाएं और तकरीबन गोल्डन ब्राउन होए तक इन्हें फ्राई कीजिए। अच्छा, अब आपने अभी ही वारे हैं हमारे ये मटन कटलेट्स को, रशियन कटलेट्स को, और अभी ही फ्राई कर रहे हो तो समझिए ना 2-3 मिनट में तो आराम से लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे और ज़्यादा पकाने के अंदर की ज़रूरत भी नहीं क्योंकि ये तो पके हुए ही हैं। आप मीडियम आंच पर इसे लाइट गोल्डन ब्राउन होए तक पका लीजिए। अच्छा, अब फ़र्ज़ करो आपने मेरी तरह 2-3 दिन के बाद बनाया और आपने फ्रीज़र में अगर रख दिया है, तो मैंने क्या किया, जैसे ही गर्म हो गया ये जो तेल था तो फ्रीज़र में से डायरेक्टली निकाल के मैंने ये गर्मा गर्म तेल में डाल दिया और तकरीबन 6-7 मिनट तक मैंने उलट पलट करते हुए मीडियम आंच पर इसे पका लिया। जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो गए तो मैंने इन्हें निकाल लिया, सो that अंदर वो जो कड़कपन है और जो हमने फ्रीज़र में रख दिया था वो भी अच्छा रिलीज़ हो जाता है और अच्छे से अंदर से भी पक जाता है। तो तकरीबन 6-7 मिनट लगते हैं। चलिए, ये सारे बैचेस में मैंने फ्राई कर लिए, इसे साइड पर रख देती हूँ छन्नी के ऊपर और गर्मा गर्म आप चाहें तो इसे हरी चटनी के साथ सर्व करें या टमाटर सॉस के साथ सर्व करें। मैं आपको एक खोल कर दिखा देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क्या डिलीशियस है, आप देख सकते हैं कितनी मज़ेदार है और खाने में इतनी मज़ेदार है कि आप उंगलियां <laughs> चाटते रह जाओगे सच्ची में। अच्छा, इसे आप चाहें तो हरी चटनी के साथ जब सर्व करेंगे उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
मेमनी रशियन कटलेट्स ना यूजुअली चिकन में बनती है, बट मैंने यहाँ मटन में बनाई है। थोड़ा मैंने एक्सपेरिमेंट किया है और मुझे बड़ा मज़ा आया, तो I hope आपको भी आएगा। और हरी मिर्चियाँ और काली मिर्चियों का इस्तेमाल अपने स्वाद अनुसार कीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार recipe. अगर आप ये वाली मेरी recipe बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए ये वाले वीडियो को, और उससे ज़्यादा अच्छा लगा हो तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में ये वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी एक नई शानदार दमदार recipe के साथ। Until then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।